Gmail एक इम्पोर्टेंट आपका गूगल वर्क स्पेस का एक थिंग्स है, जैसे कि आप ऑफिशियली कम्युनिकेट करते हो, ठीक है। तो हम इसमें बात करेंगे कि Gmail है क्या। तो ये Google email email provider service है जिस जिसको गूगल कंट्रोल करता है, गूगल की तरह प्रोवाइडेड है, इसलिए इसका नाम है Gmail, ठीक है। अब हम इसमें बात करेंगे कि हम email और Gmail कैसे सेंड करें, कैसे रिस्पॉन्ड करें, किसी का Gmail आया कैसे उनको मैनेजिंग करें, कैसे जैसे कि आप उनका कोई email है, सेंड email, सेव्ड, अनसेव्ड, ये सारे चीज़ें हम लोग देखेंगे। और लास्ट थिंग में हम लोग देखेंगे कि आप कोई email लिख रहे हो और आप अपना सिग्नेचर कैसे ऐड कर, करोगे, वो सारी की सारी चीज़ें हम लोग इसमें देखने वाले हैं। Now the पहले मैं बात करूँ कि Introduction to Gmail, कि Gmail आखिर है क्या। जैसे कि मैंने अभी पीछे पिछले में बार में बताया हूँ कि जो ये क्या है, email service provide service है जिसको कि गूगल द्वारा प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं कि Gmail is like any other email service provider service, जो जो आपका email है, आउटलुक है, ये सब क्या है, email service प्रोवाइडर ही हैं, जो कि किस कोई माइक्रोसॉफ्ट का है, कोई गूगल का है, इस तरह से। You can send and receive email, block spams, create address book and perform other basic email task, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो मैं अभी आपको आगे दिखाऊंगा कि कैसे हम लोग चीज़ों को करते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि सेंडिंग email, कि हम email सेंड कैसे करते हैं। जी, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है, ठीक है। कुछ ऑप्शंस हैं, कुछ चीज़ें हैं जो कि मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं कि हम कैसे Gmail सेंड करें, ठीक है। तो मैं अपनी क्रोम पे गया, मैं अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे मैं आने के बाद आपको दिखाता हूँ कि हम कैसे email सेंड करते हैं। तो email और या मतलब Gmail को एक्सेस करेंगे कैसे, तो या तो आपके डिफ़ॉल्ट बुकमार्क कर सकते हैं Gmail को, या फिर सबसे बेस्ट भी है यहाँ पे आप जाएंगे और यहाँ पे जो Gmail दिख रहा है इस पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। Gmail पे क्लिक करेंगे, आपका Gmail जो गूगल वर्क स्पेस है वो ओपन हो जाएगा। अभी इसका इन, थोड़ा सा मैं इंट्रोडक्शन आपको दे देता हूँ कि जैसे मैंने आपको क्रोम ओपन किया था तो सेम मैंने क्रोम ओपन किया, then हमने गूगल वर्क स्पेस को एक्सेस किया। कैसे एक्सेस किया, ये जो हमारे, मैं अभी न्यू टैब ओपन करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे जो ऐप्स, गूगल ऐप्स बटन बने हुए हैं, यहाँ से गूगल ऐप्स पे जा करके Gmail को मैंने लिया। Now Gmail open होते ही हमारे पास इस तरह से Interface आता है। तो इस Interface में और हमारा जो पर्सनल Interface होता है। ये Google Workspace Interface यानी कि ये जो है आपका, जो आपका ऑफिशियली प्रोवाइडेड होता है वो इस तरह Interface दिखता है, और जो आपका पर्सनल होता है मैं उसको भी दिखा दूंगा कि आपको कैसे वो उसका Interface दिखता है। मैं अभी यहाँ पे जा रहा हूँ, मैं अपना पर्सनल ओपन करता हूँ। यहाँ पे मैं अब मुझे कैसे एक्सेस करना है, अगेन मैं यहाँ पे जाऊँगा और मैं यहाँ पे Gmail पे क्लिक कर दूँगा। तो मैंने Gmail पे क्लिक किया, मैंने इसको एक्सेस किया, तो आप देख पा रहे हैं इसमें और इसके Interface में क्या है अंतर कि यहाँ पे कुछ चीज़ें दी हुई हैं वो यहाँ पे नहीं है, ठीक है। बाकी चीज़ें तो हैं बट ये चीज़ें नहीं हैं, क्योंकि इसमें वर्क हम लोग को अब फीचर मिलता है स्पेस क्रिएट करने का, वो यहाँ पे नहीं है, ठीक है। बस वही थोड़ा सा डिफरेंस होता है, बाकी चीज़ें ऑल सेट होती हैं। मैं अब बात करता हूँ कि हम कैसे email सेंड करेंगे। तो email सेंड करने का फर्स्ट स्टेप होता है कि email को राइट करना, कंपोज करना। तो हम कंपोज बटन आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कंपोज बटन है और इस कंपोज बटन पे क्लिक करेंगे, then हमारा email राइटिंग जो ये प्रॉम्प्ट है, विंडो है, ओपन होगा, न्यू मैसेज ओपन होगा। कुछ इसमें ऑप्शन है, जैसे मान लीजिए कि आपको इसको मिनिमाइज़ करना है तो आप इस पर क्लिक करके मिनिमाइज़ कर सकते हैं। अगेन इसको मैक्सिमाइज़ करना है, मैक्सिमाइज़ कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पे क्या है तो आप छोटा भी कर सकते हैं, यहाँ से क्लोज़ कर सकते हैं। जस्ट जब क्लोज़ करेंगे ना, अगर आपने कोई कोई भी टाइप नहीं किया, केवल कंपोज करके आपने क्लोज कर दिया, तो ये email जो टास्क है वो आपका ड्राफ्ट में सेव नहीं हुआ, because आपने कुछ ऐड किया ही नहीं, ठीक है। अब मैं कंपोज करता हूँ, ठीक है, मैं इनबॉक्स में आ जाता हूँ, मैं कंपोज किया और टू में क्या होता है कि जिसको आपको email सेंड करने हैं टू में उसका email आईडी लिखते हैं। सपोज मुझे विशाल को मैंने मुझे मैसेज करना है, मुझे आ, टा, आ, कुछ emails करने हैं, तो मैंने विशाल का नेम टू में लिखूंगा और मुझे सीसी, मतलब सीसी क्या होता है, कार्बन कॉपी, इसमें मैं उन लोगों का email डालूंगा और मैं कि मुझे बताना है कि ये जो email है मैंने विशाल को सेंड किया है, एज अ उनको प्रूफ रीडर, या फिर मैं बोल सकता हूँ कि एज अ उनको मैंने आ, बता रखा है कि ये कार्बन कॉपी मैंने आपको भी सेंड किया है, same as it is Vishal को भी मैंने सेंड किया है। तो मैं उनका यहाँ पे ऐसे डाल सकता हूँ, जिनका भी आप मल्टीपल लोगों का भी डाल सकते हैं यहाँ पे। बीसीसी में क्या होता है कि मैं जिसका भी email आईडी यहाँ पे डालूंगा बीसीसी में, उनको किसी को नहीं पता होगा कि ये email किसको किसको गया है। बीसीसी मतलब ब्लाइंड कार्बन कॉपी। इसमें हम क्या कर सकते हैं, जिनका भी email मैं डालूंगा वो एक दूसरे को नहीं पता होगा कि ये email किसको किसको गया है।
ठीक है, तो वन टाइम में हम मल्टीपल email लोगों को सेंड कर सकते हैं, वो भी इंडिविजुअल फॉर्मेट में। ठीक है, तो ये तीनों ऑप्शंस आपको पता चीज़ें मैंने बता दिया और वो आपको समझ गए होंगे। ना अब आता है हमारा, जैसे ही मैंने वो चीज़ें ऐड किया, सब्जेक्ट आता है। सब्जेक्ट क्या होता है कि आप जो भी आपका email है उनका सब्जेक्ट यहाँ पे डालोगे। तो मैं डाल रहा हूँ कि ओनली फॉर ट्रेनिंग पर्पस। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे डाला, यहाँ पे ओनली फॉर ट्रेनिंग पर्पस, ताकि उनको वो चीज़ों को समझ जाएं कि ये email only for training purpose से है, कोई ऐसा email नहीं है। तो मैंने यहाँ पे सब्जेक्ट डाल दिया। सब्जेक्ट के अंदर यहाँ पे जैसे यहाँ आप कोई कंटेंट लिखते हो तो मैं ना एक यहाँ पे चीज़ें आपको इंट्रोड्यूस करना चाहूँगा, चैट जीपीटी, जो कि एक अच्छा टूल्स है, जो एआई टूल्स है कि आप उनको यूज़ करके अपना email वगैरह लिख सकते हो। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा चैट जीपीटी, ठीक है, और आप अपने गूगल के क्रोम जैसे है वहाँ पे लॉग साइन इन कीजिएगा और साइन इन करने के बाद विथ गूगल कर लीजिएगा, तो आप साइन इन कर लेंगे। अगर मैं आपको दिखा भी दूँ तो यहाँ पे साइन इन करने का तरीका भी दिखा देता हूँ, दिखा दूंगा तो आपको बेटर रहेगा उसको अंडरस्टैंड करने में। तो जैसे इस तरह से आपका Interface आएगा, जैसे ही आप चैट जीपीटी पे क्लिक करेंगे तो लॉगिन पे क्लिक करेंगे और लॉगिन करने के बाद आप फर्स्ट टाइम साइन अप करेंगे तो वही ऑप्शन है, सेम सेम वे है दोनों में। ठीक है, बस साइन अप में जाएंगे तो वो आपका Gmail लेगा, ऐसे भी आएगा तो Gmail लेगा। जैसे आप कंटिन्यू विथ गूगल करूँगा मैं और यहाँ पे जो अकाउंट्स मेरा लॉगिन है उस पर क्लिक कर दूंगा। ठीक है, तो ये हमारा आ गया। मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि एक्ट एज अ मैनेजर, और इसको बताइए यहाँ पे act as a manager, I I want to I want to update my team about upcoming training, so please please write write a short email for that और इंटर कर दीजिए। तो आपको ये छोटा सा email लिख करके दे देगा जो कि आपकी ट्रेनिंग पर्पस से एक email सेंड करने के लिए दे देगा। आप यहाँ से क्या करेंगे, डायरेक्ट इसका सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे चीज़ों को सेलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पे जाता हूँ और मैं यहाँ पे आता हूँ अपने emails में और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। अभी इस तरह से आप पेस्ट करेंगे तो ये आ जाएगा ब्लैक ब्लैक। तो आपको कंट्रोल जेड करना है, कंट्रोल शिफ्ट भी प्रेस करना है, कंट्रोल शिफ्ट भी मतलब ओनली टेक्स्ट। तो ये आ गया आपका। अब यहाँ पे डियर टीम, तो टीम में आपको क्या करना है, जिसका नेम लिखना है उसका लिख दीजिए, ठीक है। या फिर अगर डियर टीम केवल लिखना चाहते हैं डियर टीम लिख दीजिए, इसको हटा दीजिए। फिर यहाँ पे कब आ, आपका ट्रेनिंग का स्टार्ट होने वाला टाइम है वो सारा चीज़ें यहाँ पे लिख सकते हैं और जो भी आपका कंटेंट यहाँ आपसे देखना है उसको भी रिमूव भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको कंटेंट लिख दिया। अभी यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे सिग्नेचर आ रहा है, इसको हम लोग लास्ट में सीखेंगे कि कैसे हम सिग्नेचर इसको ऐड करते हैं। तो इस तरह से मैंने अभी अपना कंटेंट लिखा। नाउ अगर सपोज that कि आपको इस डियर टीम को बोल्ड करना हो तो कैसे करेंगे, यहाँ पे बोल्ड कर देंगे, ठीक है। आपको इस जो टाइम एंड सेशन डिटेल्स है इसको हाईलाइट करना हो तो आप कैसे करेंगे, यहाँ पे आप जो ए बटन टेक्स्ट कलर दिख रहा है यहाँ पे जाएंगे तो आपको दो कलर मिलेगा, या एक बैकग्राउंड कलर और एक टेक्स्ट कलर। तो जो बैकग्राउंड कलर आप देंगे तो ये बैकग्राउंड में आएगा, जैसे अभी देखिए येलो आ गया। और मैं चाहता हूँ कि इसका फ्रंट कलर जो है यानी टेक्स्ट का कलर वो मेरा यहाँ पे वाइट अच्छा दिखेगा, तो मैंने वाइट ले लिया। तो इस तरह से ट्रेनिंग डिटेल्स आप ले सकते हैं। मैंने अगेन इसको कलर चेंज कर देता हूँ, ब्लैक आपको दिखाने के लिए मैंने वाइट किया था। ये इस तरह से मैं इसको चाहता हूँ कि बोल्ड रहे, तो आप शॉर्टकट कंट्रोल बी भी यूज़ कर सकते हैं कंट्रोल बी करने के लिए, बोल्ड करने के लिए। ना आप चाहते हैं कि इन जो भी आपका जैसे कुछ मेन चीज़, मेन थिंग एजेंडा है, इसको आप चाहते हैं इटली करना, इटली कर दीजिए। अंडरलाइन करना चाहते हैं अंडरलाइन कर दीजिए यहाँ से, इस तरह से। आप चाहते हैं कि ये जो चीज़ें आपका है टाइम और ये ट्रेनिंग डिटेल्स ये आपका सेंटर में रहे, तो इसको सिलेक्ट करके आप यहाँ पे जा करके इसको कर दीजिए सेंटर, हो गया सेंटर में। अगर इसको आप बड़ा करके भी देखना चाहते हैं इस तरह से कि आपका पेज कैसे email मैसेजेस दिखेंगे किसी अपने जो जिन, जिनको सेंड करेंगे वो चीज़ चीज़ें सारे ऑप्शन यहाँ पे विजिबल हो जाते हैं। अब आपको चाहिए कि जो आपने ये सेंड कर रहे हैं उनका फॉन्ट फैमिली चेंज करना, यानी कि फॉन्ट चेंज करना, तो आप इसको सिलेक्ट कर लीजिए, सेरिफ के जगह आप कमिंग सेंस का यूज़ कर दीजिए। तो इस तरह से आप इनका फॉन्ट भी चेंज कर पाएंगे, ठीक है। और ऐसा नहीं पार्टिकुलर चीज़ का भी, जैसे यहाँ पे आप सर्च कीजिए, यहाँ पे देखता हूँ मैं एक बारी, तो उन जितना आप सेलेक्ट कर रहे हैं उनका भी आप टेक्स्ट का क्या कर सकते हैं, फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। ये जो बटन है रीडो अंडो का, कंट्रोल जेड और कंट्रोल वाई, कंट्रोल जेड से कंट्रोल अंडो कर सकते हैं और कंट्रोल वाई से रीडो कर सकते हैं।
ठीक है, अब यहाँ पे है जैसे मान लीजिए कि टेक्स्ट का साइज़ क्या आपको रखना है, तो यहाँ पे तीन साइज़ मिलता है, चार size, small, normal and large and huge. तो आपको कोई हेडिंग वगैरह देना है तो आप इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे जा करके यहाँ पे लार्ज कर सकते हैं, जो कि आपका हेडिंग वगैरह के लिए वर्क करता है। नाउ यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये तो आपको अलाइनमेंट मिल ही गया कि आपको तीन अलाइनमेंट मिलता है, राइट, लेफ्ट और सेंटर। नाउ ये आपका बुलेट पॉइंट है। जैसे मान लीजिए कि आपको कोई पॉइंट में ऐड करना है कोई चीज़ है कि आपको की जो ट्रेनिंग होगी वो ट्रेनिंग का एजेंडा है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया ट्रेनिंग टूल्स। ट्रेनिंग टूल्स में आपका क्या क्या रहेगा, मैंने यहाँ पे इंटर किया और मैं यहाँ पे अंडरलाइन को बंद कर देता हूँ और इटलिक को भी, और ना मैं नंबर लिस्ट ऑन कर देता हूँ। तो मैं अभी लिख रहा हूँ Google Chrome, now Google Docs, तो इस तरह से मेरा रहेगा। मैं अभी इसको सिलेक्ट करके अंडरलाइन और इटलिक हटा देता हूँ और इनका जो है मैं थोड़ा सा फॉन्ट चेंज करता हूँ वाइट करके इस तरह से। तो मुझे अब क्या करना है, मैंने नंबर लिस्ट भी बना पा रहा हूँ। अगर मुझे नंबर लिस्ट नहीं चाहिए तो मैं इनको सेलेक्ट करूँगा, मैं बुलेट पॉइंट्स भी यूज़ कर सकता हूँ। इनको मैंने किया, इसको भी मैंने बुलेट पॉइंट्स में कर दिया। तो इस तरह से अगर मैं जैसे अब इंटर करूँगा तो हमारा, मैंने लिख दिया यहाँ पे गूगल सीट। इस तरह से भी हम लोग क्या कर सकते हैं, अपना यहाँ पे लिस्ट, नंबर लिस्ट और बुलेट पॉइंट्स ऐड कर सकते हैं। ना कोई आपको कोटेशंस वगैरह लिखने हैं तो यहाँ पे क्लिक करके आप उसको एज ए कोटेशन भी लिख सकते हैं। जैसे मैं इसको सिलेक्ट करूँ और यहाँ पे कोट कर दूँ तो ये इस तरह से आपको कोटेशंस में दिखेगा। ठीक है, यहाँ पे स्ट्राइक थ्रू है कि आप किसी को यहाँ पे बताना चाहते हो कि इसकी जगह पे वो चीज़ लिखें तो स्ट्राइक थ्रू भी लगा सकते हो, मैंने स्ट्राइक थ्रू लगा दिया। यहाँ पे टेक्स्ट है, जैसे यहाँ पे सेलेक्ट करके, तो ये आपका ये क्या हो गया, फुल ट्रेनिंग ये इसमें आ गया। ठीक है, इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, अपना पूरे जो टेक्स्ट फॉर्मेटिंग है email राइटिंग के दौरान वो सारा का सारा चीज़ें मैंने आपको बता दिया। सपोज आप ट्रेनिंग, इसी ट्रेनिंग में आपको क्या करना है, कुछ इमेज सेंड करने हैं, तो इमेज हम लोग दो तीन तरह से ऐड कर सकते हैं। एक इमेज ऐड करते हैं हम कि इस ही, इसमें इंसर्ट करते हैं, और एक होता है अटैचमेंट। तो अटैचमेंट हम करेंगे तो वो क्या होगा, अटैच होगा, यानी कि एक दूसरा फाइल किसी के साथ लिंक कर दिए मैंने, और इंसर्ट करेंगे तो ये हमारा इंसर्ट फोटो पे आएगा, इसी मेल में आएगा। तो मैं आपको दो चीज़ें यहाँ पे करके दिखाता हूँ। अपलोड मैंने किया, चूज फोटो मैंने किया डाउनलोड, और मैंने दो फोटो यहाँ पे ले रहा हूँ। एक ये अटैच कर रहा हूँ मैंने, जो मैंने बैकग्राउंड आपको लगाया था पिछले वीडियोस में, ओपन किया मैंने, यहाँ पे देखें ये इंसर्ट हो गया।
ठीक। और मैं एक यहाँ पे फ़ोटो लगाता हूँ जो कि मैं इस फ़ोटो के साथ इंसर्ट करूँगा, और अपलोड फ़ोटो, और यहाँ पे आया मैंने और ओपन कर दिया। हमारे पास दो फ़ोटोज़ हैं, ठीक है, दो फ़ोटोज़ है मेरे पास। मैं इसको भी थोड़ा छोटा कर देता हूँ, ठीक है। दो फोटो मैंने ऐड किया, एक अटैचमेंट के थ्रू, सॉरी मैंने दोनों इंसर्ट ही कर दिए थे क्या, आई थिंक मे बी मैंने इसको, मुझे अटैच करना था तो मैंने यहाँ पे गया और अटैच में यहाँ पे आया और ओपन कर दिया। देखिए अटैचमेंट में क्या हुआ कि मैंने यहाँ पे यहाँ पे अटैच कर रहा था, लेकिन हमारा ये लिंक आया है। तो इसका मतलब अटैचमेंट का मतलब होता है कि जब आप अटैचमेंट करते हैं तो वो आपका फ़ोटोज़ वगैरह है वो ड्राइव पे ऑटोमेटिक अपलोड होता है और उसकी लिंक यहाँ पे आपके email में जाती है, और जब जो आपका इंसर्ट इमेज है वो आपके email में दिखता रहता है। ये मुझे आपको डिफरेंस दिखाना था आपको कि ये इंसर्ट इमेज और इस अटैचमेंट में क्या है। तो अटैचमेंट में आप पीडीएफ सारा चीज़, डॉक, सीट, जितनी भी फाइल्स हैं आप उनको सेंड कर सकते हो, कोई जिप फोल्डर, सारी चीज़ें। उसके बाद है लिंक करना। जैसे मान लो आप यहाँ पे कोई लिंक देना चाहते हो, लिंक, ठीक है, कोई साइट का, जैसे मैं यहाँ पे इसका लिंक देना चाहता हूँ तो मैंने इस लिंक को कॉपी किया, यहाँ पे आया और इस पे जाके ये जो इंसर्ट लिंक है इस पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा और ओके कर दूंगा, तो ये लिंक क्रिएट हो गया। जैसे ही मैं क्लिक करूँगा वो चैट जीपीटी का जो लिंक है वो ओपन हो जाएगा। नाउ कोई चीज़ आप ड्राइव से यहाँ पे इंसर्ट करना चाहते हो तो ड्राइव पे क्लिक करेंगे और आपका जो शेयर ड्राइव, सारा ड्राइव यहाँ से आप एक्सेस करते हैं। जैसे आप सिस्टम में करते हो ना, कोई आप चीज़ अपलोड कर रहे हो तो अपलोड जैसे ही क्लिक करते हो तो आपका जो फाइल है, फाइल मैनेजर जो है वो ओपन हो जाता है। जो भी आप सब चीज़ें फ़ोटोज़ वगैरह जहाँ भी रखे हैं आप उनको अपलोड कर सकते हैं। तो सेम उसी तरह से क्या है, गूगल ड्राइव में क्या है, आपका ऑनलाइन एक फाइल मैनेजर है, उसमें जितने भी आपने फोल्डर वगैरह चीज़ें रखे हैं आप उनको रख सकते हैं। अगर लोकल में नहीं है तो आप इनको अपलोड भी कर सकते हो, ठीक है, इस तरह से। तो आपको ये चीज़ समझ में आए। अगर आपको कोई इमेज इमोजी वगैरह इंसर्ट कराने हैं आपके इसमें तो आप इमोजी वगैरह भी इंसर्ट कर सकते हो, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें जैसे जहाँ भी इंसर्ट कराने हैं पहले कर्सर वहाँ पे रखने हैं और इंसर्ट पे जाइए और यहाँ पे इंसर्ट करा दीजिए। जैसे थम्स अप का कोई मिल जाए मुझे, वेयर is thumbs up, या यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, इंसर्ट हो गया। देखिए यहाँ पे इंसर्ट हो गया।
ठीक है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, अपने emails में कोई इमेज अगर इमोजी ऐड करना है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। नाउ ये जो सिग्नेचर है, इंसर्ट सिग्नेचर यहाँ पे, तो अभी देखिए हमारे पास एक ही सिग्नेचर है, बेसिक सिग्नेचर वो आ रहा है। तो यहाँ पे मल्टीपल सिग्नेचर भी ऐड कर सकते हैं। इनको मैंने आप लास्ट में मैं बताऊंगा आपको कि कैसे हम सिग्नेचर ऐड करते हैं। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, अपने email email लिख सकते हैं और सेंड पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये सेंड पे चला जाएगा, या फिर आप इसको स्केड्यूल भी कर सकते हैं। स्केड्यूल सेंड मतलब कि आप इसको स्केड्यूल कर सकते हैं सेंड करने के लिए। तो मैं यहाँ पे एक और email डालता हूँ, यहाँ पे जैसे सीसी में मैं ही डालता हूँ, सारथी, यहाँ पे मैं एक email डालता हूँ ये, और मैं सेंड कर देता हूँ। ठीक है, अभी मैंने पूरा कंटेंट अपना लिख लिया और मैंने सेंड कर दिया। तो मैं सेंड किया यहाँ पे, तो ये जिनको भी है यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है अंडो और व्यू मैसेज। तो व्यू मैसेज करूँगा तो हम मैसेज देख पाएंगे, यहाँ पे मैसेज कि मैंने क्या वो गया, ठीक है। और वहाँ पे जो अंडो आ रहा था ऑप्शन, अंडो ऑप्शन, तो अंडो से क्या होता है कि हम उनको, हमारे पास टाइम सेट करते हैं सेटिंग में जा करके, मैं वो भी आपको बताऊंगा कि कैसे हम लोग वो चीज़ सेट करते हैं। तो अंडो पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो मे भी हो सकता है ना कि आप जैसे ही सेंड किया आपको याद है कि ये चीज़ गलत थी, तो आप अंडो कर सकते हैं। जिनके जिनको आपने सेंड किया उसके पास पहुंचने से पहले ही आपने अंडो कर सकते हैं। तो वो वहाँ पे टाइम लिमिट होता है, अप्रॉक्स जो ग्रेटर देन है वो थर्टी सेकेंड्स ही मैक्सिमम टाइम रहता है कि आप थर्टी सेकेंड से पहले आप उसको अंडो कर सकते हैं। तो ये सेटिंग्स आपको देने सेट करने पड़ते हैं, तो वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगा अभी। तो आपने अभी सीखा कि कैसे आप email को इफेक्टिवली email को सेंड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे सारा चीज़ लिखा भी हुआ है, आप देख सकते हैं, मैंने आपको वर्बली बता भी दिया और उनको दिखा भी दिया कैसे क्या चीज़ें होती हैं। Now responding to email, अगर किसी का email आया तो आप उसको कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे। सपोज that यहाँ पे मेरे पास कुछ emails आया हुआ है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो इसमें जो भी वर्क्स है वगैरह है वो सारी चीज़ें क्या कर सकते हैं, यहाँ पे रिस्पॉन्ड करना होता है कि Reply, Reply ऑल और फॉरवर्ड। तो अगर फॉरवर्ड करना है तो मतलब कि इस email को किसी दूसरे को सेंड करना है तो आप फॉरवर्ड पे क्लिक करेंगे। अगर आपको केवल जि, जिसने email सेंड किया है Reply करेंगे तो उसी को Reply में जाएगा, और Reply ऑल करेंगे तो सभी को जाएगा, जितने लोग इसमें email में ऐड हैं। जैसे अभी देखो टू, टू में और सीसी में कोई नहीं है, ओनली टू में है। तो ये Reply ऑल करेंगे तो मैं सभी को ये email जाएगा। और Reply करूँगा तो केवल जिसने सेंड किया, जैसे कि यहाँ पे जिसने सेंड किया उसका नेम आ रहा है। अगर मैं डिलीट कर देता हूँ यहाँ से और मैं Reply करता हूँ तो ये, सॉरी Reply अगेन मैंने कर दिया, यहाँ पर Reply ऑल करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे मोहित एंड ये दोनों आ रहा है, दोनों का नेम आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, किसी के email को रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। और जैसे ही Reply ऑल पे कीजिए या फिर Reply पे कीजिए, सेम प्रोसेस आपका जो कंपोज email में था वही चीज़ यहाँ पे भी आ जाती है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे सी सी ऐड बी सी सी, यहाँ पे चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो वो हाइड हो जाएगा। और बाकी जो मैंने आपको ये सारा चीज़ें बता रखा है ऑलरेडी, तो वो कर सकते हैं। तो ये हमारा बेसिक चीज़ें था क्या रिस्पॉन्ड email में, ठीक है। या फिर जैसे कभी-कभी होता है कि आपको किसी अपने टीम मेंबर्स को, किसी जूनियर्स को, आपको किसी अपने कलीग्स को ऐड करना होता है उसी मेल चैन में, तो आप कैसे ऐड करेंगे, सिंपली जाएंगे यहाँ पे Reply या फिर Reply ऑल पे, Reply ऑल पे जाइए मोस्ट ऑफ the cases, और यहाँ पे plus button, plus button use कीजिए, या फिर आप एट the rate भी यूज़ कर सकते हैं, प्लस भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, दोनों कर सकते हैं। और यहाँ पे उनका नेम टाइप करने लगिए आप, जैसे मैं अभी मोहित कहीं सर्च करता हूँ और मोहित का मैंने सर्च किया और यहाँ पे सेंड कर दूंगा, तो मोहित को अपडेट हो जाएगा कि वो उसको मैंने इस मेल चैन में ऐड किया है, ठीक है। तो अभी मैं ऐड नहीं करता हूँ अभी के लिए, ठीक है। इस तरह से हम क्या करते हैं, अपने किसी भी email जो हमें रिसीव हुआ है उसको हम रिस्पॉन्ड करते हैं, यानी कि उसको Reply करते हैं। Now managing email, email को हम मैनेज कैसे करेंगे, तो ये सारे ऑप्शंस कहाँ पे आपको दिखते हैं, जैसे यहाँ पे देखिए फॉरवर्ड है, Reply है, स्टार है, यहाँ पे आप जा क्लिक करेंगे थ्री डॉट्स पे तो ये सारे के सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। तो इन्हीं को हम लोग बोलते हैं मैनेजिंग email. जो हमें email आया या फिर Gmail जो मैंने सेंड किया, जैसे मैं अगर देखा हूँ सेंड बॉक्स में भी, तो आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे भी आपको सेम ऑप्शंस मिल जाए जो मैं हमने अपनी पिछली वीडियोज़ में इनको email सेंड किया था। जैसे email सेंड का मैं बात करूँ तो यहाँ पर Reply है, Reply टू ऑल और फॉरवर्ड, ये तीनों ऑप्शन यहाँ पे आपको बॉटम में भी देखने को मिल जाते हैं। तो सेम वही है। यहाँ पे फिल्टर मैसेज लाइक this कि अगर इसी सब्जेक्ट से रिलेटेड अगर कोई email है तो आप उनको फिल्टर भी कर सकते हो। इस email को आप प्रिंट करना चाहते हो प्रिंट भी कर सकते हो, और डिलीट this message, इस मैसेज को डिलीट करना चाहते हो अपने पास से, ठीक है, उसको भी कर सकते हो। Now report spam, कि अगर मान लो कि कोई कोई फ्रीक्वेंटली मेल आपको सेंड करते किए जा रहा है किए जा रहा है तो आप उसको रिपोर्ट एज ए स्पैम कर, कर सकते हो। सो ओरिजिनल, जैसे सो ओरिजिनल पे आप क्लिक करेंगे तो ये इस तरह से ओपन होगा और इनका जो एच टी एम एल format है इस तरह से आपको ये दिख जाएगा, ठीक है। Now डाउनलोड मैसेज, डाउनलोड मैसेज पे क्लिक करेंगे तो ये मैसेज आपका डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है, ये मैसेज डाउनलोड हो गया आपका। नाउ इस पे जाएंगे और यहाँ पे translate message, mark as unread, mark as unread करेंगे तो क्या करेंगे वो, जैसे अभी मैं आपको दिखाऊं कि देखिए मैंने, मेरे पास मैंने सारे मेल रीड कर चुका हूँ, तो अभी जो मैंने ओपन करके आपको दिखाया था ये मुझे अनमार्क करने हैं, तो अनरीड करना है तो यहाँ पे जाएंगे, ये जो आपका है मार्क एज अनरीड, तो ये हो गया कि अब मेरे पास यहाँ पे आप नोटिफिकेशन देख रहे हैं कि वन आ गया, यानी कि एक email मैंने, एक Gmail जो है हमारा, मैंने उसको रीड नहीं किया है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, अपने email को रीड अनरीड में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से। अभी यहाँ पे देखिए मार्क एज अनरीड आ रहा है, मैं मार्क कर दूंगा तो ये रीड हो गया, अनरीड आ गया। ठीक है, देखिए जैसे मैं ओपन किया तो ये रीड कर लिया मैंने, और मुझे अनरीड करना है तो मार्क एज अनरीड, मैं बाहर आ जाऊंगा और ये देखिए हाईलाइट होकर यहाँ पे नोटिफिकेशन आपका वन आ गया। तो वन कन्वर्सेशन क्या किया मैंने, अनरीड कर दिया। तो ये सारे ऑप्शंस क्या चीज़ मैंने आपको बता दिया कि कैसे क्या करते हैं। नाउ आपका है कि how to unsend an email in a Gmail. Unsend मैंने जो आपको अभी बताया था कि कैसे हम सेटिंग करते हैं, वो चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ कि सपोज आपको, आपने Reply कर रहा है किसी email को, ठीक है, किसी को email सेंड ही कर रहे हैं फर्स्ट टाइम, तो वो आपका मे भी जिससे आप जैसे ही सेंड करते हैं आपको पता चलता है कि ये थोड़ा सा क्या है यहाँ पे एरर था। तो उस एरर को रिमूव करने के लिए हम क्या करते हैं, अपने सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पे आप जाएंगे सबसे लास्ट में, सर सॉरी यहाँ पे ऊपर में ही दिख रहा है see all settings, see all settings पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं स्क्रॉल करके जस्ट नीचे आएंगे और यहाँ पे आप देखेंगे जनरल सेटिंग में मिलता है आपको, वेयर इज द सेटिंग, या अंडू सेंड यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ये ये जो ऑप्शन है यहाँ पे undo send, send cancellation period क्या हमारे ने थर्टी सेकेंड, मैक्सिमम क्या होता है थर्टी सेकेंड, आप अपने अकॉर्डिंग फाइव, टेन, ट्वेंटी और थर्टी रख सकते हैं। तो मैंने अभी थर्टी रखा है, मैं अभी ट्वेंटी कर देता हूँ इसको आपको दिखाने के लिए। ट्वेंटी यहाँ पे कर दीजिए और आपको डिफ़ॉल्ट आई थिंक टेन रहता है ये, तो आप ट्वेंटी करके यहाँ पे या फिर थर्टी जो आपको अच्छा लगे स्क्रॉल करके जस्ट नीचे आइए और सेव चेंजेस पे क्लिक कर दीजिए। अगर आप सेव चेंजेस पे क्लिक नहीं करेंगे तो आपका वो सेटिंग सेव नहीं होगा। देखिए पहले मेरा क्या था, थर्टी था ना, अब मैं सेटिंग पे जा करके आपको दिखाता हूँ कि हमारा अभी ये वो टेन ट्वेंटी दिखेगा, ट्वेंटी हो चुका होगा। मैं आ गया यहाँ पे और स्क्रॉल करके जस्ट नीचे आया और यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा वेयर इज ये अंडू सेंड कैंसिलेशन क्या है ट्वेंटी सेकेंड्स। तो मैं इसको अगेन थर्टी कर देता हूँ बिकॉज मैं थर्टी रखता हूँ इसको और सेव चेंजेस पे क्लिक कर दिया तो हमारा क्या हो गया, अब थर्टी सेकेंड हो गया।
नाउ अब मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे नेक्स्ट जो चीज़ें है टाइम सेविंग email टिप्स, ठीक है, कि कुछ टिप्स हैं जो कि आप email सेंड करने के लिए रिसीव कर रहे हैं या फिर फॉरवर्डिंग कर रहे हैं तो उसमें आप टाइम कैसे मैनेज कर सकते हैं। तो selecting multiple emails, keyboard shortcuts, creating groups और email फ़िल्टर। तो इसमें क्या कर सकते हैं, कुछ टिप्स हैं, जैसे सेलेक्टिंग मैंने मल्टीपल emails बताया। जैसे कभी-कभी होता है ना कि आपको एक ही तरह के emails डिफरेंट डिफरेंट क्लाइंट से, डिफरेंट डिफरेंट कलीग से, डिफरेंट डिफरेंट टीम से आ जाता है, लेकिन आप उसको रीड नहीं करना चाहते, उसका कोई पर्पस नहीं होता। एक तरह से आपको मे बी सी सी में हो, बी सी सी में हो, आपका वो मे, मेल आया तो आप उसको सेलेक्ट मल्टीपल करके, जैसे मैं अभी यहाँ पे देखिए जो आपका जो यहाँ पे चेक बॉक्स बना हुआ है ना, इसको सेलेक्ट कर सकते हैं मल्टीपल, और मैं इसको कर दिया यहाँ पे जा कर के मार्क एज अनरीड, ठीक है। तो अभी देख रहे हैं, मान लीजिए अभी ये, ये दो तीन email हैं जो एक तरह के हैं, तो मैं चाहता हूँ कि ये इसमें कुछ नहीं है, मुझे पढ़ना ही नहीं है, मुझे मैं जानता हूँ कि इसमें क्या हो कंटेंट होगा, तो मैं इसको जा कर के मार्क एज अनरीड कर दूंगा। तो आप एक एक email को अगर यहाँ पे रीड करते तो आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट जाता, और इस तरह से क्या किया आपने, एक ही बार में सेलेक्ट करके आप चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। या फिर और भी अच्छा बेटर वे है कि मान लीजिए आपको आ, आ, कुछ email डिलीट करना चाहते हैं, राइट, तो वो चीज़ें कैसे करेंगे। तो मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे क्लिक किया, तो अभी देखिए हमने क्या किया, सिलेक्ट पूरा का पूरा जो हमारा हंड्रेड email यहाँ पे शो हो रहा था उन सभी को मैंने सेलेक्ट कर लिया, और मैं यहाँ पे डिलीट भी कर सकता हूँ, इसको अनरीड कर सकता हूँ, इनको किसी दूसरे फोल्डर में भी सेंड कर सकता हूँ यहाँ से किसी लेबल्स के अंदर, तो वो सारा चीज़ें मैं यहाँ पे कर सकता हूँ मल्टीपल फ़ोटोज़ को क्लिक करके। जैसे मैंने आपको कंट्रोल बी वगैरह बताया, कंट्रोल ए, तो इस तरह से कंट्रोल यहाँ पे ए करेंगे तो ये नहीं होगा, क्योंकि इनका जो शॉर्टकट्स है मैंने आपको आगे स्लाइड्स में दे रखा हूँ कि कौन कौन सा चीज़ें कहाँ से होती हैं, वो सारी चीज़ें। नाउ यहाँ पे आएंगे, मैंने एक क्रिएट ग्रुप्स रखा था, तो ग्रुप्स का ही मैं बता देता हूँ, जो इसको हम लोग स्पेस बोलते हैं, ठीक है। मैं इसको एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ ना। इस तरह से यहाँ पे मैं आप अगर आता हूँ यहाँ पे, तो हमारा जो माई स्पेस होता है ये हमारा ग्रुप्स होता है एक तरह से, ठीक है। तो मैं यहाँ पे न्यू स्पेस पे क्लिक करूँगा और न्यू स्पेस पे क्लिक करने के बाद हम क्रिएट स्पेस कर सकते हैं, ठीक है। और क्रिएट स्पेस जैसे ही पे क्लिक करूँगा तो हमसे ये पूछेगा स्पेस का नेम दीजिए, डिस्क्रिप्शन और इंटर email जिसको आप ऐड करना चाहते हैं। तो जो भी आपके टीम्स हैं उन सभी को यहाँ पे ऐड कर सकते हो आप, ठीक है। उस, उसके बाद यहाँ पे आपको जो, जो नेम आप दे, दोगे यहाँ पे उसका नेम आ जाएगा, ठीक है। जैसे माई स्पेस मेरा है, मैंने इसको अपने, अपने वर्क के लिए रखा है, तो अभी वन मेंबर है बिकॉज मैं ही एडेड हूँ, तो इस तरह से आपका स्पेस दिख जाएगा यहाँ पे।
Now keyboard shortcut for Gmail, यहाँ पे कैसे हम, जैसे आप ना कोई कीबोर्ड आपका शॉर्टकट्स है वो कभी-कभी आपके Gmail में जब आप फर्स्ट टाइम यूज़ करेंगे तो वो वर्क नहीं करता है। तो आप, आपको ना Gmail जो शॉर्टकट्स है, कीबोर्ड शॉर्टकट, उसको ऑन करना होता है। कैसे ऑन कर, करना होता है मैंने यहाँ पे आपको बता रखा, टर्न ऑन कीबोर्ड शॉर्टकट। जो जो आपको कंप्यूटर पर जाना है, go to Gmail, in the top right setting पे क्लिक करना है और then scroll down keyboard shortcut section पे आना है और कीबोर्ड शॉर्टकट्स ऑन कर देना है। तो मैं अभी आपको दिखा भी देता हूँ कैसे क्या करना है आपको। तो मैंने बताया कि सेटिंग पे जाना है आपको और सेटिंग पे सी ऑल सेटिंग पे जाइए और यहाँ पे स्क्रॉल करके आप आइए, यहाँ पे देखेंगे आप कीबोर्ड शॉर्टकट ऑफ। तो आपका फर्स्ट टाइम क्या होगा, इस तरह से कीबोर्ड शॉर्टकट ऑफ दिखेगा। तो आपको क्लिक करना है कीबोर्ड शॉर्टकट ऑन पे और सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। अब देखिए मेरा क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि मेरा ऑन है पहले से, मैंने ऑफ किया और देखिए सेव चेंजेस आ रहा है, तो सेव चेंजेस पे क्लिक कर दीजिए। तो आपको ऑफ नहीं करना है, आपका पहले से ऑलरेडी ऑफ होगा, तो आपको क्या करना है, इस तरह से ऑन पे आकर के सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। Then आपका ये क्या हो जाएगा, सेव चेंजेस हो जाएगा। नाउ देखिए कुछ कुछ मैंने यहाँ पे कीबोर्ड्स का और जो मोस्ट ऑफ द टाइम या फिर ज़्यादातर यूज़ होने वाले शॉर्टकट्स जो Gmail में होते हैं उनका मैंने यहाँ पे लिस्ट बना चुका हूँ और आप यहाँ पे देख सकते हैं आकर के।